Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, SEMrush course के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से हम हमारे Competitor की Traffic analysis कर सकते हैं या उनकी Website की किस तरीके से हम लोग Traffic analysis कर सकते हैं। गाइस, जब कोई हम लोग Traffic analysis की बात करते हैं, बेसिकली हम लोग उन रिपोर्ट्स में इन सब क्वेश्चंस का जो आंसर है वो ढूँढने की कोशिश करते हैं। देखिए, जब कभी भी आप कोई रिपोर्ट देखते हैं तो आप इसको इस तरीके से समझिए कि रिपोर्ट्स क्या है, रिपोर्ट्स कुछ क्वेश्चंस का आंसर है, वरना क्या होगा, आप केवल नंबर्स देखते जाएंगे, आप रिपोर्ट देख रहे हैं बट आप ये समझ नहीं पाएंगे कि आखिर ये जो रिपोर्ट में ये जो मेट्रिक है या ये जो चीज मेंशन है ये आखिर मेरे किस सवाल का जवाब है। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपने जो रिपोर्ट जनरेट करी है या जो आप रिपोर्ट देख रहे हैं वो क्यों देख रहे हैं, राइट। इसी तरीके से बिल्कुल जैसे हमारी मेडिकल रिपोर्ट्स होती हैं, तो जब आपके सामने मेडिकल रिपोर्ट आपकी आती है तो आप देखते हो जो भी डायग्नोसिस की रिपोर्ट होती है उससे आपको समझ में आता है कि हाँ भाई मेरे ये चीज़ जो है ना ये बढ़ी हुई है, ये ये घटी हुई है, ये ये डायग्नोस हुआ है, राइट। उसी तरीके से हमारी Website की भी हेल्थ की रिपोर्ट्स होती है। तो अगर आप इस चीज़ को लेकर क्लियर नहीं हो कि मेरे सवाल क्या हैं और मैं रिपोर्ट्स में क्या देख रहा हूं, तो रिपोर्ट्स बस आपको एक नंबर शीट टाइप की दिखेगी और आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। SEMrush के अंदर हमें बहुत सारी रिपोर्ट्स देखने को मिलती हैं, उन्हीं में से हमारी एक रिपोर्ट है Traffic analysis की। अभी जब मैं आपको Traffic analysis की रिपोर्ट जब आपको दिखाऊंगा तो आपको लगेगा कि मुझे इस चीज का तो आंसर यहां पर मिला ही नहीं। जैसे फॉर एग्जाम्पल कि मेरी Website के कौन से पेजेस रैंक हो रहे हैं, टॉप पेजेस कौन से हैं और उन टॉप पेजेस पे कितना ट्रैफिक आ रहा है, और साथ ही साथ मुझे ये पता चल जाए कि वो जो हमारे टॉप पेजेस हैं उन पे किस कीवर्ड से ट्रैफिक आ रहा है। तो किस टॉप पेजेस के ऊपर किस कीवर्ड से ट्रैफिक आ रहा है वो आपको Traffic analysis की रिपोर्ट में नहीं दिखता है, वो आपको ऑर्गेनिक रिपोर्ट में दिखता है। तो उसके बारे में आगे चर्चा करूंगा, बट मैं शुरुआत में आपको ये चीजें क्यों क्लियर कर रहा हूं, क्योंकि जब भी आप किसी भी टूल के अंदर रिपोर्ट्स देखने जाते हैं तो बहुत सारी चीजें होती है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आपको पहले ये समझने की कोशिश करना है कि मैं यहाँ पर क्या देखने जा रहा हूँ। कुछ चीजें जो होती हैं, कुछ रिपोर्ट्स होती है वो आपको दूसरे सेक्शन में हो सकता है देखने को मिले, तो उसकी भी मैं चर्चा करूंगा। अभी जो हम लोग बात कर रहे हैं वो है Traffic analysis की केवल रिपोर्ट। तो जैसे किस टाइप के जो है क्वेश्चंस का आपको आंसर मिलने वाला है, how much traffic is coming to the website, how much unique visitors, unique कितने विजिटर्स हैं, मतलब अगर हम रिपीटेड वाले नंबर्स को छोड़ दें तो यूनिक कितने विजिटर्स आए हुए हैं, मोस्ट विजिटेड पेजेस हमारे कौन कौन से हैं, ट्रैफिक का सोर्स क्या रहा है और ट्रैफिक किस डिवाइस से या किस लोकेशन से आ रहा है, ऐसी चीजों की रिपोर्ट हमें जाननी होती है। तो मैं यहाँ पर सीधे SEMrush के ऊपर आ चुका हूं यहाँ पर, और आपको क्या करना है, लेफ्ट साइड में आप Traffic analysis वाले सेक्शन के ऊपर जाएं। देखिए मैं ऑर्गेनिक रिसर्च वाले की बात नहीं कर रहा हूं, बहुत सारे रिपोर्ट्स आपको ऑर्गेनिक रिसर्च के अंदर देखने को मिलेंगी। अभी हम लोग किस चीज की बात करें, केवल Traffic analytics की बात कर रहे हैं, राइट।
तो Traffic analytics में मैंने यहाँ पर एक रूट डोमेन डाल रखा है, आप चाहो तो और भी मल्टीपल रूट डोमेन्स डाल सकते हैं आप यहाँ पर for for the purpose of comparison, तो वो आप बड़ी आसानी से कंपैरिजन कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो आपकी ओवरऑल रिपोर्ट है वो traffic journey, top pages, sub folders, sub domains के अकॉर्डिंग ट्रैफिक, जियो डिस्ट्रीब्यूशन के अकॉर्डिंग ट्रैफिक, बल्क एनालिसिस और ऑडियंस ओवरव्यू, इन सभी चीजों में जो है वो Traffic analytics की रिपोर्ट डिवाइडेड है। बट यहाँ पर हम लोग किस सेक्शन के ऊपर है, ओवरव्यू वाले सेक्शन। तो ओवरव्यू के अंदर लगभग सारी चीजें हमारी कवर हो जाती है, तो यहीं से आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ पर जैसे मैंने Traffic analytics में अपना डोमेन डाला हुआ है यहाँ पर, राइट, तो हमने रैंडम सा एक डाला हुआ है for the purpose of data only, यहाँ से थोड़ी ठीक ठाक डेटा हमें मिल जाती है। तो जनवरी की रिपोर्ट है हमारे पास, जनवरी 2023 की, पिछले महीने की रिपोर्ट है हमारे पास, वर्ल्ड वाइड रिपोर्ट है ये। ऑल डिवाइसेस के ऊपर हम देखना चाह रहे हैं, तो टोटल इस Website के ऊपर जो ट्रैफिक आता है वो कितना आ रहा है, 123.9, ऑलमोस्ट 124 मिलियन का ट्रैफिक है यहाँ पर। यूनिक विजिटर्स कितने हैं, ठीक है, इसका मतलब कि ये इनके रिपीट विजिटर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। एक पर्सन जो आता है वो ऑन एन एवरेज कितने पेजेस को विजिट करता है, 1.96, मतलब ऑलमोस्ट दो पेजेस को ऑन एन एवरेज एक पर्सन जो है वो विजिट करता है। एवरेज विजिट ड्यूरेशन 15 मिनट से भी ज़्यादा की है, this is good, right. Bounce rate 73% का है। तो बाउंस रेट अगर आप पूरी ओवरऑल Website का बाउंस रेट देखोगे तो उसमें बहुत सारे ऐसे पेजेस होते हैं जहां से बंदा आकर वापस चला भी जाता है और दूसरे पेजेस के ऊपर नहीं जाता है। तो कुछ पेजेस ऐसे होते हैं जिनका बाउंस रेट बहुत ज़्यादा होता है, कुछ पेजेस ऐसे होते हैं जो ऑर्गेनिक होते हैं जिनका बाउंस रेट कम होता है, मतलब ब्लॉग्स वगैरह उनका बाउंस रेट कम होता है। तो एवरेज आउट होकर आपका एक डिसेंट बाउंस रेट बन जाता है। तो कभी भी आप यहाँ के बाउंस रेट के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस ना करें। हो सकता है इसके ऊपर बहुत सारा ट्रैफिक जो है वो पेड आ रहा हो, एक पेज के ऊपर आने के बाद वो बाउंस हो जा रहा हो, तो उस पर्टिकुलर केस में यहाँ पर जो बाउंस रेट है वो काफ़ी बढ़ जाएगा, राइट। तो इसको ना इंडिविजुअल लेवल पर जाकर आपको स्टडी करने की जरूरत पड़ती है, बट मोटे मोटे तौर पे आपको चीज़ें यहीं से पता चलती हैं। उसके बाद डिवाइस के हिसाब से आप देख सकते हो कि आपके डिवाइस के हिसाब से कितनी विजिट्स आ रही हैं। तो अगर मैं कुछ भी रैंडम सा मंथ ले लेता हूँ, जैसे मैं जनवरी ले लेता हूँ 2023, तो ऑल डिवाइसेस से इतना आया। मोबाइल से अगर मैं सेग्रीगेट करना चाहूँ तो मोबाइल से इतना ट्रैफिक आ रहा है, डेस्कटॉप से इतना आ रहा है, राइट। यूनिक विजिटर्स जो हमारे आ रहे हैं उनको हम डिवाइसेज वाइज जो है वो सेग्रीगेट कर सकते हैं। उसके बाद टॉप पेजेस, मतलब ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन रहता है कि अच्छा ठीक है, मैं ये देखना चाह रहा हूँ कि मेरे Competitor के या जो भी हमने यहाँ पर डोमेन डाला है उसके टॉप पेजेस कौन से हैं, ऐसे कौन से पेजेस जिनके ऊपर सबसे ज़्यादा ट्रैफिक आ रहा है, राइट। तो जब मैं यहाँ पर जाऊंगा तो आप देखोगे कि यहाँ पर आपको एक पेज दिख रहा है कि इस पेज के ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आ रहा है, ऊपर वाले के ऊपर। उसके बाद यहाँ पर मतलब इसके पास ऑलमोस्ट 27% का ट्रैफिक शेयर इस पेज के पास है, ऑलमोस्ट 18% का ट्रैफिक शेयर आप देख रहे हो इस वाले पेज के पास है, मतलब ये पूरे के पूरे पेज इसके पास ऑलमोस्ट 17% का ट्रैफिक है। Unique page views almost 10 million के क्लोज हैं। तो बहुत ही हैवी यहाँ पर आप देख रहे हो रिपोर्ट है ये, है ना, बहुत ही डिटेल्ड आपको पता लगा। ट्रैफिक शेयर डिवाइस के हिसाब से यहाँ पर दिया हुआ है, ग्राफ बना हुआ है आपका, ठीक है। और उसके बाद ट्रैफिक सोर्स का जो टाइप है, मतलब डायरेक्ट जो लोग यूआरएल जानते हैं, वेबसाइट के बारे में जानते हैं, रेफरल मतलब जहां पर हमारे किसी भी वेब पेज का जो लिंक है वो लगाया हुआ है, किसी दूसरी वेबसाइट के ऊपर लिंक लगा हुआ है, हमने कहीं लिंक शेयर किया हुआ है, वहां से लोग अगर आ रहे हैं तो that traffic is counted into referral mode. Search मतलब ऑर्गेनिकली आ रहे हैं गूगल के ऊपर या सर्च इंजन में सर्च करके वो आ रहे हैं। सोशल इज सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के थ्रू आ रहे हैं। पेड अगर आप Google Ads वगैरह रन कर रहे हैं तो वहां से भी ट्रैफिक जो है वो आ रहा है। तो ये भी आपको इंसाइट्स यहाँ पर मिल जाती है, ट्रैफिक की जर्नी किस टाइप की, कहाँ से आ रहे हैं और किस तरफ वो बेसिकली जा रहे हैं। और उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन कंट्री वाइज आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। बट आपको लग रहा होगा ये काफी अधूरी अधूरी सी रिपोर्ट है, क्योंकि एक जनरल स्नैपशॉट टाइप का तो हमें मिल गया है, बट फॉर एग्जांपल अगर हम ये समझना चाहते हैं ये वाला जो हमारा पेज है इसके ऊपर इतना ट्रैफिक आ रहा है तो भाई कहाँ से आ रहा है ये ट्रैफिक, मतलब ये ट्रैफिक किन कीवर्ड से आ रहा है, तो उसको अगर आपको समझना है फिर आपको यहाँ पे पहुंचना पड़ेगा दूसरी वाली जो रिपोर्ट है ऑर्गेनिक रिसर्च वाली, उस रिपोर्ट के अंदर आपको जाना पड़ेगा। वो रिपोर्ट आपको यहाँ पर नहीं दिखाई देगी जो, अ, अगर आप ये समझना चाहते हो पेजेस के ऊपर जो ट्रैफिक आ रहा है वो किन कीवर्ड्स के ऊपर आ रहा है। इसीलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि सबसे पहले जब आप कोई भी एनालिसिस करने जाते हैं तो सबसे पहले आपके पास नोटपैड में, एक्सेल में, आपकी डायरी में किन चीज़ों का जो है चीज़ें मेंशन होनी चाहिए कि भाई मेरे को देखना क्या है, मैं क्या चीज़ एनालाइज करना चाह रहा हूं और उस चीज़ को मैं क्यों एनालाइज कर रहा हूं। वरना रिपोर्ट्स आप देखोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे, भरे पड़े हैं टूल्स, टूल्स भरे पड़े हैं और टूल्स के अंदर ना रिपोर्ट्स भरी पड़ी, कभी खत्म ही नहीं होंगी रिपोर्ट्स। बट ऐसे रिपोर्ट्स देखने से कुछ मकसद नहीं है, है ना। हम क्या रिपोर्ट्स में देखते हैं, स्पेसिफिक चीजें कि भाई हमें, हमें ये जो क्वेश्चन है हमारा इसका हमें आंसर मिल जाए तो हम इसके हिसाब से ये स्ट्रैटेजी कर लेंगे। आई बिलीव आपको चीजें समझ में आई होंगी कि Traffic analysis हमें क्या इंसाइट्स देती है मोटे-मोटे तौर पे, और एक ब्रॉड परसेप्शन किस तरीके से हमारे सामने बनता है किसी भी वेबसाइट का जो हम लोग उसकी स्टडी करते हैं Competitor या Traffic analytics के अंदर। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.